Hello friends, welcome to my YouTube channel Mirror of Psychology. अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो साइकोलॉजी रिलेटेड इंफॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के इस वीडियो में हम Sternberg's theory of information processing के बारे में जानेंगे। Sternberg theory of information processing American psychologist Robert J Sternberg द्वारा डेवलप की गई। इस थियरी का मेन फोकस था इंटेलिजेंस। इस थियरी में ये कहा गया कि डेवलपमेंट is skill based, जिसका मतलब है कि जैसे जैसे हम अलग अलग स्किल सीखते हैं हमारा कॉग्निशन लेवल भी उसी तरह डेवलप होता है। फॉर एग्जाम्पल, जब कोई स्विमिंग करना सीख रहा होता है तो स्टार्टिंग में उसको स्ट्रगल करना पड़ता है, बट धीरे धीरे विद प्रैक्टिस वो स्विमिंग करना सीख जाता है। तो इस तरह से जब हम अलग अलग स्किल्स डेवलप करते हैं तो हमारा कॉग्निशन भी डेवलप होता है। sternberg थियरी में ये भी कहा गया कि development is continuous rather than staged, जिसका मतलब है कि हमारा development throughout the life continuously होता है, ना कि स्टेजेस में होता है, जैसा Bloom's taxonomy में कहा गया था। अगर आपको Bloom's taxonomy के बारे में ज़्यादा जानना है तो उसके वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी दिया हुआ है। sternberg थियरी में ये कहा गया कि हमारा डेवलपमेंट तो थ्रू आउट the life होता ही है, लेकिन हमारी information processing करने की एक्सपर्टीज अलग अलग होती है। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए कि दो स्टूडेंट्स हैं जिन्हें सेम मैथ्स का प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए दिया गया है। इसमें से एक स्टूडेंट ऐसा है जो रोज अलग अलग टाइप्स के मैथ्स के प्रॉब्लम सॉल्व करता है, तो उसे जब ये नया मैथ का प्रॉब्लम मिलता है तो वो उसे जल्दी समझ जाता है और उसे सॉल्व करने में उसे ज़्यादा डिफिकल्टी नहीं होती है। वहीं दूसरा स्टूडेंट है जो शायद ही कभी मैथ्स का प्रॉब्लम सॉल्व करता है, तो उसे वो प्रॉब्लम सॉल्व करने में ज़्यादा डिफिकल्टी होती है। तो इससे यहाँ ये समझ में आता है कि दोनों ही स्टूडेंट्स का एक्सपर्टीज लेवल अलग है दी गई नई इन्फॉर्मेशन को प्रोसेस करने की। sternberg ने अपनी थियरी में ये भी बताया कि हमारे इंटेलिजेंस लेवल को डेवलप करने में feedback and Social interaction का भी इम्पोर्टेंस होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई बच्चा मैथ्स का कोई प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा है और उसे अपनी टीचर से feedback मिलता है कि उसका सॉल्व करने का तरीका सही है या नहीं, तो वो उस feedback के हिसाब से अपने अप्रोच को चेंज करता है। तो इस तरह से feedback के जरिए उस बच्चे की अंडरस्टैंडिंग लेवल इंक्रीज होती है। क्लासरूम एनवायरनमेंट में ही Social interaction जैसे कि group discussion and student teacher interaction के जरिए भी स्टूडेंट्स अलग अलग कॉन्सेप्ट को समझते हैं, तो इस तरह से उनका इंटेलिजेंस लेवल भी इंक्रीज होता है। Sternberg's theory of intelligence के तीन कंपोनेंट्स बताए गए हैं। पहला है Metacomponent, दूसरा है Performance Component एंड तीसरा है knowledge acquisition component. Metacomponent का मतलब होता है वो हायर एग्जीक्यूटिव ऑर्डर फंक्शंस जिसकी मदद से हम डिसीजंस लेते हैं, प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं और अलग अलग प्लान्स बनाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक चेस प्लेयर मेटाकॉग्निशन को यूज करके ये डिसाइड करता है कि उसकी पहली चाल क्या होगी, उसके अपोनेंट कौन कौन सी चाल चल सकता है और थ्रू आउट द गेम वो कौन सी स्ट्रेटेजीज को फॉलो करके गेम को जीत सकता है। अब जब प्लेयर अपने प्लान्स के अकॉर्डिंगली चेस के पीसेस को मूव करता है तो उसे ही Performance Component कहा जाता है। जब हम अपने प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए अपने प्लान्स एंड स्ट्रेटेजीज के हिसाब से एक्शन लेते हैं तो उसे ही Performance Component कहते हैं।
एक चेस प्लेयर अलग अलग गेम्स खेल के चेस से रिलेटेड बहुत सी इंफॉर्मेशन सीखता है, जैसे कि चेस के पीसेस कैसे मूव करने हैं, गेम की शुरुआत करने की टेक्निक्स कौन कौन सी होती हैं। इसके साथ ही वो अलग अलग स्ट्रेटेजीज सीखता है जिससे गेम के दौरान उसकी डिसीजन मेकिंग एबिलिटी इंप्रूव होती है। तो इसे ही knowledge acquisition component कहा जाता है, जिसका मतलब होता है learning new information to address potential problem. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक करें एंड अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें।